मिर्जापूर Amazon Prime की Most Popular Web Series मिर्जापूर जिसने Amazon Prime को बहुत बड़ा नाम कमा कर दिया क्या आप जानते हैं साथ 2020 में Google 12,000 साल की सबसे अधिक सर्च होने वाली शो के लिस्ट में मिर्जापूर चौथे नमबर पर थी अगर 2020 की सबसे अधिक सर्च होने वाले इस Web Series के सीजन के बारे में बात करें तो मिर्जापूर के दूसरे सीजन के अंत में कुटू पंडेत कोलु गुपता ने मुन्ना त्रिपाठी को मार कर अपना पदला तो पूरा कर लिया वहीं कालिन भाईया भी पूरी तरह से खायल हो गए अब देखना ये है कि मुन्ना भाईया के खत्म होने के बाद मेकर स्टोरी लाइन को मिर्जापूर के सीजन 3 में आगे कैसे बढ़ाते हैं नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल स्टी इंपोमेशन में आज हम बात करेंगे मिर्जापूर के सीजन 3 के बारे में लेकिन आगे बढ़ने से पहले आप से तहे दिल से गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि और भी बेहतरिन वीडियो हम आप के लिए लाते रहें तो आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए आगे पढ़ते हैं अगर मिर्जापूर सीजन 3 की अपडेट की बात की जाए तो वैब सीरीज के को प्रोड्यूसर रितेश सिथवानी ने इसका हिंट दे दिया है मेडिया रिपोर्ट के मताबिक शोग के प्रोड्यूसर रितेश सिथवानी ने कहा है कि मिर्जापूर सीजन 3 की कहानी लिखी जा चुकी है अगर इसके शूटिंग की बात करें तो इसकी शूटिंग भी इसी साल शुरू होनी थी लेकिन करोना की दूसी लहर के कारण इसे डाल दिया गया हाला कि सरकार ने शूटिंग की परमेशन दे दी है लेकिन परसाथ के कारण बाहर शूटिंग होना संभब नहीं हो पा रही है मिर्जापूर के को प्रोड्यूसर रितेश सिथवानी ने कहा है कि सीरिज की शूटिंग जल से जल बरसाथ के बाद शुरू कर दी जाएगी अगर अंदाजा लगाए तो अक्तूबर के महीने तक मिर्जापूर सीजन 3 की शूटिंग शुरू हो जाएगी मिर्जापूर सीजन 3 की अगर स्टार कास्ट की बात की जाए तो इसमें पुराने चहरों के साथ साथ कुछ नए चहरे भी जोड़े जा रहे हैं जिन में फरीदा जलाल और विवाना सिंग का नाम उभर कर आ रहा है अगर दिवीदु शर्मा की मिर्जपूर सीजन 3 में वापसी की बात की जाए तो इसे बहते तरीके से मेकर्स ही बता सकते हैं कि दिवीदु शर्मा की वापसी सीजन 3 में होगी या नहीं होगी लेकिन देखा जाए तो सीजन 3 में मुन्नात्री पाठी यानि कि दिवीदु शर् जितना सीजन 1 और सीजन 2 को मिला है मिर्जबू सीजन 3 की रिलीस डीन की बात करें तो जैसा कि हमने आपको बताया सेटमबर के एंग मैं या अक्तूबर में इसकी शूटिंग शूरू हो जाएगी तो कम से कम इसकी शूटिंग को 7 से 8 महीने लगेंगे उसके बाद एटीडिंग और पोस्ट प्रोडक्शन का काम यानि कि ये सीरीज हमें 2022 के अंतो तक देखने को मिल सकती है या तो फिर 2023 के शुरुआती दौर में क्योंकि किसी भी बहतरीन वेब सीरीज को बनाने के लिए मेकर्स को बख तो लगता ही है तो दोस्तों आज के लिए इतना ही अगर हमारे पास मिर्जपूर सीजन 3 को लेकर कोई भी अपडेट आती है तो हम जल्द से जल्द आपके साथ शेर करेंगे तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ अपना खाया रखें सुरक्षित रहें